होगी। तो चलिए अब कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं और इससे पहले कि मैं कार्यक्रम को आगे बढ़ाऊं और हमारा जो अगला सम्मान समारोह में जो अगली सूची है वो किस विषय पे है ये आपको ज़रूर पता चलेगा। पर उससे पहले मैं अपनी कुछ फेवरेट लाइनें आपके बीच रखना चाहूँगी। एक ऐसी पंक्ति जो मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है और ये पंक्ति अकमल बलरामपुरी जी के द्वारा हमारे राष्ट्र पे, हमारे भारत पे लिखी गई है। तो जी हाँ, मैं कहना चाहूंगी कि अभी बंद होती आंखों के कई अरमान बाकी हैं, अभी बंद होती आंखों के कई अरमान बाकी हैं, मुझे वो क्या खरीदेंगे, मेरा ईमान बाकी है। वफादारी की इससे बेहतर और क्या मिसालें दूं, वफादारी की इससे बेहतर और क्या मिसालें दूं, हमारी टूटती हुई सांसों में हिंदुस्तान बाकी है। एक बार जोरदार तालियां। और सबसे बेहतरीन बात यह है कि हम सभी लोग जी हाँ, तो आप सभी लोगों को बताना चाहूंगी कि हम सभी लोग एक ऐसे प्रांत से आते हैं, हम सभी लोग एक ऐसे प्रांत के निवासी हैं जिसका हर एक अल्फाबेट, जिसका हर एक अक्षर सिर्फ और सिर्फ भारत नाम चिल्लाता है। जी हाँ, BIHAR। अगर मैं इस एब्रिविएशन का फुल फॉर्म आपके बीच प्रेजेंट करना चाहूंगी, हालांकि कोई ऑफिशियल फुल फॉर्म नहीं है लेकिन बहुत ही बेहतरीन है, मैं आपके बीच रखना चाहूंगी। बी का मतलब भारत होता है, आई का मतलब सुनाई नहीं दिया क्या? आई का मतलब इंडिया, एच का मतलब हिंदुस्तान, ए का मतलब आर्यावर्त और आर का मतलब, आर का मतलब रीवा। तो बिहार का मतलब भारत, इंडिया, हिंदुस्तान, आर्यावर्त और रीवा। एक बार जोरदार तालियों के साथ मैं अब हमारे बीच पंकज जी को बुलाना चाहूंगी। और मैं बता दूं कि अब हम जिनको बुला रहे हैं उन्होंने हमारे देश की सेवा भी कुछ इसी प्रकार से की है, जो कि बिहार से भी आते हैं और भारत से भी आते हैं। जी हाँ, सेना के।